मित्रो जैमातादी आप देख धर्मसिक्षा, मित्रो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं property खरेदने के लिए, कौन-कौन से दिन सूब रहने वाले हैं जिन दिनों में जिन तितियों में जिन समयों में आप property का registration करा सकते हैं, जब भी हम property खहिते हैं, चाहे हमारे किसी भी प्रकार की property हो, किसी का दुकान हो सकता है, किसी का बना-बना मकान हो सकता है, कोई जमीन खहित सकता है, मकान बनाने के लिए कोई जमीन खहित सकता है, खेती करने के लिए, कोई flat खहित सकता है, किसी भी तरह का property होता है, उसमें बह नहीं चाहिए तो अछे महुर्थ में हमें पोपर्टी कोो पठेज करना चाहिए विप्रीत परिस्तित्यों में पोपर्टी का लोग खहिदना कर लेते हैं, ऐसे में बाद में पस्ता आते हैं, उससे अच्छा है कि थोड़ी सी महनेद करके क्यों न अच्छे मुर्थ में ही पोपटी को खहिदा जाए। तो मैं फरवरी 2024 का मुर्थ आपको बताना आरम करूं, उससे पहले आये कुछ चीजों की चर्चा कर लेते हैं, किन-किन पैस्तितियों में पोपटी नहीं खहिदा जाता है, तो वो नोट कर लिजिए आप, सनिवार और मंगलवार को पोपटी बिल्कुल खहिदने से आपको ब हर रोज ही पंचांग का वीडियो आता है, उसमें जैसे कल के पंचांग आज ही साम में 4 बजे जान सकते हैं, तो आप जान पाएंगे आज ही साम में 4 बजे कि कल किस समय राहुकाल रहने वाला है, उस समय रेइश्टेशन नहीं करना चाहिए, तीसरा भद्रा, भद्रा जब का उपभग लंबे समय तक लोग नहीं कर पाते हैं, चौथा, जब आपकी रासी से चंद्रमा चौथे आठमे या बारहुए भाव में हो, तो अच्छे मोर्थ होने के बावजूद, पौपर्टी खहिदने से हमें बचना चाहिए, माल लिजे अमुक दिन में बहुत इसके अलावा जब पंचक चले तब भी आपको पौपर्टी का रिष्टेशन नहीं करना चाहिए, पंचक अर्थात जब जंद्रमा का कुम्भ और मीन रासी में प्रवेस होता है, तो आईए लगे हाथों ये भी जानलते हैं कि फरवड़ी दोजाद चोवड़ी में पंचक पंचक ही रहने वाला है, और ये पंचक चुकी सनीवार से आराम हो रहाता है, इसमें पौपर्टी बिल्कुल ही रिष्टेशन काने से आपको बचना चाहिए, आए अब चर्चा कर लेते हैं महुर्तों की, इस बार 500 महुर्त बंढ हैं पौपर्टी खाइदने के लिए, ले व्यक्तिकत तोर पे महुर्त निकल वाला चाहते हैं, तो घवराने की कोई बात नहीं है, इस WhatsApp नमर पे संपग करना है, यहां पे सिर्फोर्षित 251 रुपे की दक्षिना से जमा कराकर, आप अपने लिए महुर्त निकल वाला सकते हैं अपनी सुविधानुसार, पहला जो 11 मिनिट से लेकर रात दिके 1 बच कर 33 मिन तक, इसमें आपको राहुकाल का ध्यान रखना आवस्यक है, और दूसरा जो मैंने बता है अपको अपनी रासी से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान रखना भी आवस्यक है, दूसरा सुम महुर्त बनेगा, वो बनेगा सुम बार 19 फर साथ ही साथ, अपनी रासी से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान रखना भी आवस्यक यहां भी रहने वाला है आपको, दूसरा के बाद 30 राज जो महुर्त बनेगा, वो बनेगा बुधवार 21 फरवई 2024 को, इस दिन तित्री करमसा द्वात्सी और त्रियोदसी रहने वाला है, सुब महुर्त करने मान होगा, सुर्योदे से लिएकर दिन के 3 बज कर 13 मिन तक, इस समय में रइश्ट्रेशन आप करा सकते हैं, लेकिन आपको दोनों जीरों का ध्यान यहां भी रखना आवस्यक है, राहुकाल की स्थिति का ध्यान रखना कि किस समय है, उस समय पोपर्टी दूसरा, अपनी राशी से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान रखना, चोथ है, आठ में या बारह में चंद्रमा नहीं होना चाहिए, चोथा जो सुब महुर्द बनेगा हो, गुरुवार 22 फरवई 24 को, तिखी 33 और 44 रहने वाला है, नक्सतर पुस्य और असले सा रहने वाला ह सुब महुर्द का रिमान होगा, सुर्योद से लेकर औहो रात्रिय तक, अर्था जब से जब तक आपके यहां राइश्ट्रेशन का ओफिस खुला रहे, आप राइश्ट्री करा सकते हैं, लेकिन राहुकाल का ध्यान यहां भी रख लिजिएगा, और साधी साथ अपनी रा असलेशा और मघा रहने वाला है, सुब महुर्द सुर्योद से लेकर दिन के तीन बच कर दो मेर तक रहने वाला है, इसमें भी दोनुचियों का ध्यान जब रखें, एक तो राहुकाल का ध्यान, दूसरा अपनी रासी से चंद्रमा के इस्तितिका ध्यान, यह पांच सुब महुर्द निकलवा सकते हैं, तो मिलते हैं इसी तरह की अन्य ग्यान वर्धाक वीडियो के साथ, तब तक देखते रहे, धर्मसिक्षा, जै माता दिन.